हाय एवरीवन, स्वागत है आपका rs creation study channel में। तो आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं Meg05 का, जो कि ब्लॉक फिफ्थ है, यूनिट थर्ड का टॉपिक, जिसका टाइटल है Marxism superstructure. तो Marxism के ऊपर मैं पहले भी एक वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, जिसमें मैंने जो Marxism का कॉन्सेप्ट है उसको बहुत ही डिटेल में समझाया है, बेसिक कॉन्सेप्ट को जो है क्लियर किया है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले उस वीडियो को देख लीजिए, तभी आपको superstructure जो है समझ में आएगा। तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Marxism है क्या और इसको दिया किसने है, उसके बाद हम superstructure डिस्कस करेंगे। तो Marxism एक पॉलिटिकल विचारधारा है, एक आइडियोलॉजी है। इसे दिया था karl Marks और फ्रेडरिक एंजल्स ने। इन्होंने एक बुक लिखी थी द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, इसको पब्लिश करवाया गया था 1848 में। ये जो वर्क है इसको वर्ल्ड के मोस्ट इन्फ्लुएंशियल वर्क में से एक माना जाता है, क्योंकि इस वर्क में कैपिटलिज्म की जो है बुराई की गई है, क्लास स्ट्रगल के बारे में बताया गया है। और karl Marks को कैपिटलिज्म से जो थी नफरत थी, क्योंकि कैपिटलिज्म में क्या होता है, अमीर बहुत ज़्यादा अमीर होता जाता है और गरीब दिन प्रतिदिन गरीब होता जाता है। तो ये जो डिफरेंस था ये karl Marks को पसंद नहीं था। तो हम Marxism की डेफिनेशन देख लेते हैं। तो Marxism की डेफिनेशन है ऐसा social economic and political system banana, establish करना जो कि कम्युनिस्ट सोसाइटी को बना सके। तो कम्युनिस्ट सोसाइटी में क्या होना चाहिए, where mode of production are owned by people not by any group और क्लास। मतलब ये जो Mode of production है ये जनता के हाथों में होने चाहिए, ना कि किसी एक ग्रुप के पास, एक क्लास के पास, ना कि किसी अमीर लोगों के पास। तो Mode of production बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको मैं आपको पहले समझा देती हूँ, ये आपको आगे भी आएगा superstructure में। तो Mode of production को जो है means of production भी कहा जाता है, ये दोनों सेम ही है। हिंदी में इसको उत्पादन प्रणाली कहते हैं। तो ये होता है जो नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं जिनका यूज़ करके हम मुनाफा कमाते हैं, जैसे अर्थ हो गया, वाटर हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, प्रॉपर्टी हो गई, फैक्ट्री हो गई, टूल्स, मशीन्स हो गए, मतलब रॉ मटेरियल जो होता है जिसका यूज़ करके हम आगे को प्रोडक्ट तैयार करते हैं और उसको बेचते हैं और मुनाफा कमाते हैं, उसको बोलते हैं Mode of production. तो Mode of production किसी भी देश की इकोनॉमी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तभी तो देश की अर्थव्यवस्था जो है आगे बढ़ेगी जब Mode of production होंगे हमारे पास और उनका हम यूज़ करके प्रोडक्ट तैयार करेंगे और बेचेंगे। तो karl Marx ने कहा कि ये जो Mode of production है ये वर्किंग क्लास के पास होना चाहिए, जनता के पास होना चाहिए, गरीब लोगों के पास होना चाहिए। और इन्होंने इस Communism में जो है इफ़ेक्ट भी बताए हैं कैपिटलिज्म के, जो वर्किंग क्लास है और वो जो प्रोडक्टिविटी होती है उसके ऊपर क्या-क्या इफ़ेक्ट होते हैं कैपिटलिज्म के, तो ये सब Communism में बताया गया है। तो आगे karl Marx कहते हैं कि कैपिटलिस्ट सोसाइटी में जो है दो क्लास होती है, एक होती है ओनर क्लास, एक होती है वर्कर क्लास। तो ओनर क्लास को उन्होंने टर्म दी बुर्जुआसी और ये जो वर्कर क्लास होती है उनको दी प्रोलिटेरिएट। ये दोनों टर्म्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और उन्होंने कहा कि ये जो ओनर क्लास है ये हमेशा ये जो वर्किंग क्लास है इसको एक्सप्लॉइट करती रहती है, इसका बहुत ज़्यादा शोषण करती है, क्योंकि ये जो वर्कर क्लास है ये हमेशा ये जो ओनर क्लास है इसके लिए कमाती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे एक फैक्ट्री है, वहाँ पर एक व्यक्ति के लिए जो ओनर होगा इसके लिए वर्कर काम करेंगे। मान लीजिए 200 वर्कर हैं तो ये लोग एक महीने का जो है 10 लाख कमा रहे हैं, तो ये जो ओनर होगा ये 10 लाख में से सिर्फ 2 लाख ही सैलरी देगा इन वर्कर को, दस दस हज़ार रुपये एक महीने की। बाकी का जो 8 लाख बचेगा वो ये जो बिजनेसमैन होते हैं, जो ओनर होते हैं, वो खुद के लिए रख लेते हैं। तो ये जो मुनाफा होता है इसका बड़ी रकम जो है ये खुद के लिए रख देते हैं, जबकि जो पूरा काम है वो तो ये वर्किंग क्लास करती है। तो इस तरह से जो कैपिटलिज्म है वो वर्किंग क्लास का शोषण करता है। तो karl Marx आगे कहते हैं कि एक दिन ऐसा आएगा जब कन्फ्लिक्ट होगी, क्लास स्ट्रगल होगा, रेवोल्यूशन आएगा, जो सारी दुनिया के मजदूर है वो एक साथ इकट्ठे होकर के अपने हक के लिए लड़ेंगे और ये जो प्रॉपर्टी है, ये जो वेल्थ है, ये सब में बराबर बांट दी जाएगी और अमीरों की ये जो प्रॉपर्टी है उसको ख़त्म कर दिया जाएगा और एक दिन ऐसा आएगा जब गरीब ही गरीब के ऊपर शासन करेगा। karl Marx ने ये चीज़ें तो बोल दी, लेकिन karl Marx ने ये क्लियर नहीं किया कि कैसे गरीब ही गरीब के ऊपर शासन करेगा और ये सब कुछ कैसे पॉसिबल होगा। तो karl Marx ने सिर्फ theory दी थी, इन्होंने जो है प्रैक्टिकल नहीं किया था। तो ये तो था Marxism. अब हम देख लेते हैं superstructure क्या होता है, क्योंकि एग्जाम में हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है what does superstructure stand for in Marxism. तो superstructure को समझने के लिए और superstructure को समझाने के लिए जो karl Marx थे और ये जो सोशल रियलिटी होती है इसको समझाने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए karl Marx ने जो है मेटाफोर का यूज़ किया, एक बिल्डिंग का, मतलब एक बिल्डिंग जो है एज अ एग्जाम्पल उसका यूज़ किया। तो ये जो बिल्डिंग है इसमें दो स्ट्रक्चर हैं, एक है बेस, एक है superstructure. तो सोसाइटी को जो है दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया इस बिल्डिंग में, जो नीचे वाला है वो बेस है और जो ऊपर वाला है वो है superstructure. तो अब हम इन दोनों पार्ट्स को बारी-बारी से देख लेते हैं कि बेस क्या होता है और superstructure क्या होता है। तो ये जो बेस होता है इसको स्ट्रक्चर और सब स्ट्रक्चर भी कहते हैं। तो इस बेस में दो चीज़ें होती है, जो फर्स्ट है वो है means of production या फिर Mode of production, जो मैंने आपको बताया रॉ मटेरियल, फैक्ट्री, लैंड, जिनसे हम जो है मतलब प्रोडक्ट तैयार करते हैं, तो ये भी बेस में ही आता है। और दूसरा आता है रिलेशन ऑफ प्रोडक्शन, मतलब जो इन रॉ मटेरियल्स का यूज़ करके जो प्रोडक्ट बना रहा है, जैसे वर्किंग क्लास जो बुर्जुआसी एक्सप्लॉइट करते हैं प्रोलिटेरिएट का, मतलब जो वर्किंग क्लास है वो ओनर क्लास के लिए काम करती है, वो भी इस बेस में ही आता है। तो मतलब जो वर्कर है वो भी बेस में आते हैं और जो यहाँ पर जो प्रोडक्ट बनाया जा रहा है वो भी बेस में ही आता है। तो जैसे कि एक घर बनाया जाता है तो उसमें सबसे पहले नींव बनाई जाती है, बेस बनाया जाता है, उसमें फाउंडेशन रखी जाती है, पिलर्स बनाए जाते हैं, उसके बाद जो है उसका ढांचा तैयार किया जाता है। वैसे ही यहाँ पर भी बेस पहले बनता है और फिर superstructure बनता है। मतलब ये जो बेस है यही शेप देता है superstructure को। तो बेस होता है, ये जो बेस है इसी के ऊपर निर्धारित होती है लोगों के लाइफ के एस्पेक्ट्स, जो पहलू होते हैं वो इसी के ऊपर डिपेंड करते हैं। और इसी बेस से जो पूरा सोशल एग्जिस्टेंस है वो बना होता है सोसाइटी का, जो सोशल एग्जिस्टेंस है, क्योंकि इसी बेस के कारण जो इकोनॉमिक सस्टेनेंस होती है वो बनी रहती है इसी बेस के कारण। आ, मतलब जो भी कुछ तैयार होता है, प्रोडक्ट बनाया जाता है, वो बेस के कारण ही बनता है। और ये बेस ऑर्गेनाइज करता है प्रोडक्टिव एक्टिविटी ऑफ पीपल, जो लोगों की प्रोडक्टिव एक्टिविटी होती है वो भी बेस के कारण ही होती है। तो ये जो बेस और superstructure है, इन दोनों का ये जो स्ट्रक्चर है इसको मिला करके जो स्ट्रक्चर बनता है उसे बोलते हैं सोशल स्ट्रक्चर। और ये जो सोशल स्ट्रक्चर है ये इंसानों को मजबूर करता है लॉ ऑफ प्रोडक्शन को फॉलो करने के लिए। मतलब जो वर्किंग क्लास होती है उसको मजबूरी में ये लॉज जो है फॉलो करने पड़ते हैं, क्योंकि उनको फैसिलिटी चाहिए, ईज इन लाइफ चाहिए, मतलब उनको पैसा कमाना है, अपने घर वालों को पालना है, तो उसके लिए इनको जो है ये लॉज फॉलो करने पड़ते हैं और उनको कम वेजेस पे काम करना पड़ता है। तो बेस में आपको समझ में आ गया कि बेस क्या होता है। बेस में जो है एक तो आती है आपके Mode of production और दूसरा आता है रिलेशन ऑफ प्रोडक्शन, मतलब जो आ, काम कर रहा है, जो प्रोडक्ट तैयार कर रहा है, ये दोनों चीज़ें आती है बेस में। तो अब हम देख लेते हैं superstructure क्या होता है। तो karl Marx कहते हैं जब प्रोडक्शन के लिए जो कैपिटलिस्ट क्लास और जो वर्किंग क्लास होती है, जब उन उनमें जो है एक रिलेशन बन जाता है, वो एक दूसरे के लिए, जो वर्किंग क्लास है वो कैपिटलिस्ट के लिए काम करती है, तो उसी से जो है superstructure एमर्ज होता है। मतलब बेस से ही superstructure तैयार होता है, बेस के ऊपर ही superstructure बनाया जाता है। तो superstructure में जो चीज़ें इंक्लूड होती है, जो चीज़ें आती है वो है politics, religion, mass media, family, education, law, art, मतलब ये सारी चीज़ें जो है superstructure में आती है। तो karl Marx से पहले, मतलब जब तक karl Marx ने ये theory नहीं दी थी बेस और superstructure की, तो ऐसा माना जाता था कि ये जो superstructure है ये इंडिपेंडेंट है, ऑटोनॉमस स्टेटस है इसका, ये सेल्फ सस्टेनिंग है, ये यूनिवर्सल है, और जो superstructure है वो गॉड गिवन है, और इसमें जो रिलीजन और जो मॉरलिटी है वो गॉड के द्वारा गिफ्ट की गई है इंसान को, और लिटरेचर जो है वो रिलीजन और मॉरलिटी से ही इंस्पायर हुआ है, और जो लॉज और जुडिशियल आइडियाज़ है वो ह्यूमन की विजडम के कारण आए हैं। लेकिन फिर karl Marx ने कहा कि ऐसा नहीं है, superstructure जो superstructure है वो इस बेस इकोनॉमी के ऊपर ही डिपेंड करता है। मतलब ये जो superstructure है ये अपने आप ही नहीं बन गया है, ये बेस के ऊपर ही बना है। अगर बेस में जो है कुछ भी गुड होता है तो superstructure में भी गुड होता है। यदि बेस में जो है थोड़ा सा भी चेंज होगा तो ये जो superstructure है इसमें भी चेंज आएगा, इसके अलग अलग एस्पेक्ट्स में चेंज आएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल के माध्यम से समझाती हूँ। जैसे बेस है तो पहले औरतों को जो था बाहर जाकर के पढ़ाई करने की अनुमति नहीं दी जाती थी, उनको स्कूल नहीं भेजा जाता था, उनको वोट देने का अधिकार नहीं था। लेकिन जैसे जैसे औरतों ने अपने अधिकार के लिए लड़ना स्टार्ट किया, आवाज़ उठाई, तो उसके बाद क्या हुआ कि ये जो superstructure है इसमें भी लॉज बनाए जाने लगे औरतों के लिए। तो मतलब जो मतलब यहाँ से आवाज़ उठाई औरतों ने, जो बेस से जो पुअर लोग हैं, जो गरीब औरतें हैं, उन्होंने आवाज़ उठाना स्टार्ट किया, अपने अधिकारों के लिए लड़ना स्टार्ट किया, तो लॉज बन गए। मतलब ऊपर जा कर के जो लॉज है, पॉलिटिक्स में भी चेंज आए, लॉज में चेंज आए, तो हर जगह जो है चेंज आए। तो इसी तरह से बेस में अगर एक छोटी सी चीज़ भी मतलब चेंज होती है तो superstructure में भी चेंज होती है। तो अकॉर्डिंग टू karl Marx ये जो बेस है ये शेप देता है superstructure को, और ये जो superstructure है ये superstructure जो है मेंटेन और लेजिटिमाइज करता है इस बेस को, इसको जो है मेंटेन करके रखता है बेस को। तो karl Marx कहते हैं ये जो superstructure और बेस है ये ना तो नेचुरली अकर करते हैं सोसाइटी में और ना ही स्थिर है, मतलब ना ही ये सेम रहते हैं, इनमें चेंज आते रहते हैं। अगर बेस में चेंज आएगा तो superstructure भी चेंज होगा। तो ये दोनों जो है सोशल क्रिएशन है, मतलब सोसाइटी में जो लोग रह रहे हैं इनके द्वारा बनाए गए हैं ये दोनों ही स्ट्रक्चर। तो आगे karl Marx कहते हैं कि ये जो superstructure है ना, ये बनाया ही इसलिए गया है ताकि ये एक्सप्लेन कर सके और जस्टिफाई कर सके जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सरप्लस है, मतलब जो मुनाफा कमाया जाता है वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा, वो किसके पास जाएगा। तो अब हम जो है इसको देखेंगे कि ये कैसे होता है सोसाइटी में। तो क्योंकि लॉ, पॉलिटिक्स एंड रिलीजन ये तीनों जो है superstructure के ही पार्ट हैं, तो हम इनके थ्रू जो है वन बाय वन समझेंगे कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सरप्लस कैसे होता है सोसाइटी में और कैसे जो है जो रूल्स हैं वो बनाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं लॉ एज अ superstructure. तो ये जो लॉ है ये एज अ superstructure कैसे काम करता है। इतिहास में हर पॉइंट पर यही हुआ है कि जो एक्सीलेंट माइंड वाले लोग होते हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करके क्या करते हैं, लॉज बना देते हैं, रूल्स बना देते हैं। और यही ये जो रूल्स होते हैं ये एक तरह से लीगल अधिकार दे देते हैं जो सोशली जनरेटेड रिसोर्सेज होते हैं उनको हथियाने का। मतलब जो रिच लोग होते हैं सोसाइटी में वो इन जो सोशली जनरेटेड रिसोर्सेज होते हैं उनको जो है अपने अंडर ले सके, उनका जो लीगली तरीके से अपने पास रख सके। जो प्रॉपर्टी ओनर है वो दूसरों का जो सरप्लस है, जो मतलब जो मुनाफा है, उसको लीगली तरीके से अपने पास रख सके। तो आयरनी देखो, जो एग्जिस्टिंग लॉ है सोसाइटी में, जैसे आर्मी हो गई, पुलिस हो गया, ब्यूरोक्रेसी हो गई, जुडिशरी हो गई, वही इन प्रिविलेज्ड लोगों का, जो अमीर लोग हैं, इनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है। तो यहाँ पर karl Marx ऐसा कहता है, कॉमन जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है उसमें ऐसा होता है, जो अमीर लोग हैं उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जाता है लॉज के द्वारा, और जो पुअर है उसका एक्सप्लॉयटेशन करने के लिए आ, करने का जो लीगल रास्ता है वो इन अमीर लोगों को दे देता है। ये जो लॉज होते हैं इन लोगों को लीगल रास्ता मिल जाता है गरीब लोगों को एक्सप्लॉइट करने के लिए, क्योंकि ये जो लीगल स्ट्रक्चर है ये डायरेक्टली डील करता है सोशल डिस्ट्रीब्यूशन से। तो ये जो superstructure है ये वर्किंग क्लास के लोगों को यकीन दिला देता है कि जो उन्हें वेजेस मिल रहा है, जो उन्हें सैलरी मिल रही है, सिर्फ उसी के ऊपर उनका अधिकार है। तो यहाँ पर karl Marx कहते हैं कि लॉ ही जो है, जो अमीर लोग हैं उनको पावर दे देता है जो गरीब लोगों को एक्सप्लॉइट करने की। तो यहाँ पर karl Marx कहते हैं कि क्या ये सही है? एक तरफ तो जो बेस में जो लोग हैं वो सर्वाइवल के लिए फाइट कर रहे हैं, दो वक्त के खाने के लिए जो है फाइट कर रहे हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं, और वहीं दूसरी तरफ जो स्मॉल ग्रुप और सेक्शन है सोसाइटी में, उनके पास दुनिया भर का वेल्थ, दुनिया भर का जो मतलब पैसा है वो इकट्ठा हो गया है। और ये जो मतलब karl Marx यहाँ पर पूछते हैं कि जो क्या ये जो स्मॉल ग्रुप है सोसाइटी का, ये जो रिच लोग हैं, इन्हीं को अधिकार दिया गया है, इन्हीं को हक है ownership of resource and wealth का, मतलब इन्हीं के पास जो है सारी दुनिया भर की दौलत और पैसा ऐशो आराम होने चाहिए। और एक बहुत बड़ी मास, मतलब जो एक बहुत बड़ी संख्या में जो लोग हैं वो लाइफ की बेसिक ज़रूरतों के लिए भी फाइट कर रहे हैं। तो क्या मतलब ये जो डिफरेंस है इतना बड़ा दो क्लास में, ये क्या सही है? यहाँ पर karl Marx पूछते हैं। और ऊपर से जो लॉज हैं ये भी अमीर लोगों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो क्या ये सही है? नेक्स्ट है the political superstructure. According to karl Marx, ये जो पॉलिटिकल superstructure है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट superstructure है, क्योंकि लोग जो है चेंज लाने के की लड़ाई सिर्फ जो है पॉलिटिकल superstructure में ही लड़ सकते हैं, पॉलिटिक्स में ही लड़ सकते हैं, चेंज की मांग कर सकते हैं। और ये जो पॉलिटिकल फॉर्मेशन होती है सच एज पार्टीज़, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाती है सोसाइटी में, क्योंकि इसमें जो हर क्लास के लोग होते हैं उनका पॉइंट ऑफ व्यू रखा जाता है। जो लोगों की भीड़ होती है वो एक जगह इकट्ठी हो जाती है गलत के खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए। फॉर एग्जांपल, जैसा कि नाइनटीन्थ सेंचुरी में हुआ था, इंग्लैंड और फ्रांस में जो ट्रेड यूनियन वाले थे, जो ट्रेड यूनियन थी उसके साथ जो फैक्ट्री के वर्कर थे वो जुड़ रहे थे और वो लोग डिमांड कर रहे थे अपने लिए बेटर सैलरी और बेटर वर्किंग कंडीशन की मांग कर रहे थे। तो ये आप एक अच्छा एग्जाम्पल देख सकते हो। लेकिन ये भी सच है जो पॉलिटिक्स है उसने हमेशा से एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है जो अमीर लोग हैं उनके लिए भी। फॉर एग्जांपल, जो रूलिंग बुर्जुआसी थे, मतलब जो रूलिंग क्लास थी इंग्लैंड में, उन्होंने जो है जो इकोनॉमिकल पावर थी इंडस्ट्रियल और एंटरप्रेन्योरशिप की, वो पावर उनके पास थी। उन्होंने जो है धोखे से वो पावर ली थी और ये उनको कैसे मिली थी? पॉलिटिक्स के कारण ही ये मिली थी सेवनटीन्थ और एटीन्थ सेंचुरी में। तो ये जो रोल ऑफ पॉलिटिक्स है हिस्ट्री में, इससे हमें जो है एक लेसन सीखने को मिलता है कि ये जो पॉलिटिक्स है इसको कंसीडर किया जाना चाहिए साइंस ऑफ चेंजिंग सोसाइटी। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट superstructure है सोसाइटी का, जिसे हम जो है जैसे चाहे वैसे यूज़ कर सकते हैं।
तो नेक्स्ट है द रिलीजियस superstructure. तो ये सुनने में थोड़ा अजीब लग सकता है कि क्या ये जो रिलीजन और गॉड है इसका भी कोई लिंक है सोशल स्ट्रक्चर के साथ, बट सच तो यही है कि ये जो रिलीजियस प्रिंसिपल होते हैं इनकी जड़ें बहुत डीप होती है सोसाइटी में हर टाइम, मतलब टाइम कोई भी हो। तो मार्क्स कहते हैं कि ये जो रिलीजन भी एक पार्ट है कैपिटलिस्ट सोसाइटी के जो superstructure है उसका, और ये जो रिलीजियस आइडियाज़ होते हैं और ये जो इंस्टीट्यूट होते हैं वो हेल्प करते हैं प्रोड्यूस करने में और मेंटेन करने में और लेजिटिमाइज करने में क्लास इनइक्वालिटी को। मतलब ये चीज़ें जो है क्लास इनइक्वालिटी को ज़्यादा बढ़ाती है। तो karl Marx आगे कहते हैं कि ये जो रिलीजन है ये ओपियम ऑफ द मासेस का काम करता है, मतलब ओपियम होता है भांग का काम करना, क्योंकि ये जो मार्क्स कहते हैं कि रिलीजन जो है एक ड्रग की तरह काम करता है और मार्क्स इसको जो है एक ड्रग की तरह देखते हैं जो रियलिटी को डिस्टॉर्ट करता है, उसको तोड़ मरोड़ता है और लोगों की हेल्प करता है उस पेन को डील करने में जो उन्हें कैपिटलिज्म के कारण मिला है, मतलब कैपिटलिस्ट सोसाइटी में रह करके मिला है। और ये जो रिलीजन है ये मैकेनिज्म ऑफ सोशल कंट्रोल की तरह काम करता है, मतलब एक तरह से सोसाइटी में जो है कंट्रोल बना के रखता है रिलीजन, और ये जो एग्जिस्टिंग सिस्टम है एक्सप्लॉयटेशन का इसको मेंटेन करके रखता है, इसको जो है मतलब एक तरह से बना करके रखता है रिलीजन। तो आगे karl Marx कहते हैं कि ये जो रिलीजन है ये डिस्करेज करता है लोगों को आवाज़ उठाने के लिए जो ऑपरेशन है उसके खिलाफ, और जो चेंज है उसके लिए आवाज़ उठाने के लिए जो है लोगों को डिस्करेज करता है। लोग मतलब चेंज की डिमांड ही नहीं कर पाते हैं। और ये जो रिलीजन है ये पुअर लोगों को वेट करने के लिए कहता है कि कोई डिवाइन इंटरवेंशन होगा, मतलब जो भी गलत हो रहा है तो भगवान आकर के उनको बचाएंगे या फिर कोई चमत्कार होगा। तो ऐसा जो बिलीफ है वो लोगों के दिमाग में डाल दिया जाता है। और लोग ये भी मान, मानते हैं कि गॉड ने ही क्लास सिस्टम बनाया है। जैसे हमारे इंडिया में भी मानते हैं कि जो कास्ट सिस्टम है वो गॉड ने ही बनाया है। तो हर जगह भी ऐसा ही माना जाता है कि अगर कोई गरीब है तो वो अपनी किस्मत के कारण है और कोई अमीर है तो अपनी किस्मत के कारण है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। मेडिवल यूरोप में क्या होता था जी कि जो किंग और क्वीन रूल करते थे उनको जो है डिवाइन राइट से रूल करवाया जाता था। मतलब ऐसा माना जाता था कि ये जो है भगवान की इच्छा से किंग एंड क्वीन बने हैं और हर किसी को उनकी पोजीशन को एक्सेप्ट करना ही पड़ता था, कोई उसको चैलेंज नहीं कर सकता था क्योंकि उन्हें जो है गॉड ने चूज़ किया होता था और गॉड को जो है कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता था और ना ही कर सकता है। तो ये जो रिलीजन है अकॉर्डिंग टू karl Marx, ये जो है लोगों को मतलब कंट्रोल करने का एक साधन है कैपिटलिज्म में, ये जो है karl Marx का मानना है। तो ये था superstructure. आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगेगी तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाए, कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.